आप सब का वेलकम करती हूँ आज हम बनाएंगे रवे के पापड रवा हमने लिया है 200 ग्राम और साथ में साबुदाना लिया है 50 ग्राम नमक साल्टू टेस्ट तिल एक टीस्पून जीरा एक टीस्पून और सोड़ा थोड़ा सा लगभग हाफ टीस्पून एक बड़े से बगोनी में हमने धाई जक पानी लिया है जिससे मैंने पहले ही इतसे ही गरम पर रख दिया है चलिए अब इसे बनाना इस्टार्ट करते हैं जब पानी अच्छे से गर्म हो जाए उसमें हम यह सारी चीज़े एक साथ ही दल देंगे नमक सोड़ा तिल और जीरा अब उसके बाद साबुदाना जो पहले से ही हमने भिगो कर रख दिया था ओवरनाइट इसे कुछ देर ऐसे ही पका लेंगे बस दो से तीन मिनिट में साबुदाना अच्छे से गल जाएगा अब उसके बाद हम इसमें रवा आट करेंगे अब हम इसमें रवा आट करेंगे इसको हिलाते हुए रवा आट करना पड़े है नहीं तो इसमें घठ हो जाएगा आट करेंगे पांसे छे मिनिट में हमारा पापड़ आटा रडिव हगा है अब हम इससे पापड़ आट मास्टाइगे अग्या खुई है अदोज.. इससे हम इससे पापड़ आट करेंगे अब करेंगे आट करेंगे कई आट करेंगे करेंगे अब़र आट करेंगे चलिए सूखने के बाद कुछ इस तरीके के हो जाएंगे चलिए अब हम इसे प्राइ करके देखते हैं यह मैने पहले सही सुखा कर रखा था पापा पापा अ गया अ